आज मैं ये न मोटे वाली बेसन की मिर्च बनाने चाहरी है आप देखिए ये ऐसे फ्रेश मिर्ची है बिल्कुल और ये इसको हुने ऐसे कट लगा लिया है इसमें बिल्कुल भी तीखापन नहीं होता फिर भी अगर आपको लगता तो सीड निकाल सकते हैं ये तो कोई जूर कट लगाएंगे तो इधर से जिखने में प्रॉबलम होती है तो आप अंदर की तरफ कट लगाएं ऐसे कट लगा के हमने इनको त्यार कर लिया है नीबू लिया है एक कब बेसन लिया है दो बड़े चमच धनिया पाउडर है एक चमच अमचूर पाउडर है नमक स्वाद के तो हमने गैस को ओन कर दिया है दुबारा से और अब हम इसमें यह बेशन डाल देंगे एक कप और इसको बिल्कुल धीमी आज पे लगातार चलाते वे पकाएंगे तो यह देखे बेशन अलकल का बोलना शुरू हो गया है विल्कुल धीमी आज पे आप इसको रोस्ट करेंगे और बेशन पहले चान लेंगे इस चीज का ज़रूर ध्यान रखें क्योंकि नहीं तो गाठे होती है उसमें अब हमने इसमें एक चम्मच जीरा और आधा चम्मच ह आफ पाउडर इसको भी में तो यह दरदरा खुटा हुआ है इसका फ्लेवर बहुत अच्छा है तो आप जरूर इस तरीके से मिर्ची बनाए है और और 1 फूर टी स्पून के करीब ना में इसमें हींग डाल लेंगे इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा थैं मसाले आप कम जादा अंपनी मर्जी से कर सकते हैं बस इसको लगातार चलाते वे भूनना है ताकि बेशन का कच्छापन दोर हो जाए अब देखिए मैंने गैस का ओफ कर दिया है बेशन भून चुका है कलर बहुत अच्छा आया है इसको मैंने टेस्ट करके भी देख लिया है नमक इसमें पर्फेक्ट है और इसको हम जल्दी से एक प्लेट में खाली कर लेंगे ताकि जो है यह ठंडा हो जाए भरने में आसानी रहे इससे पहले मैं 1 फूर्ट टी स्पून गरम मसाला डालूंगी और नीबू का रस डालूंगी अमचूर हमने डाला है पट नीबू के रसका भी अलगी फलेवर आता है बीज निकाल दे और अच्छे से नीबू नीचोड़के डालें और फिर एक बार टेस्ट कर लें इसको मिक्स करके फिर एक बार टेस्ट कर लें तो यह आपको लास्ट में ने इतना ध्याम रखना है कि बेशन जो है वो जल्दी जलेना तो बहुत फटा-फट चलाते हुए आपको लग रहा है कि जलने जैसा हो रहा है तो गैस आफ करके फटा-फटा इसको प्लेट में खाले कर ले यह बेशन लेकर अब हम एक-एक मिर्च में अच्छे से इसे भर लेंगे बहुत ज्यादा भी नहीं होना चाहिए और बहुत कम भी नहीं होना चाहिए तो चम्मच की साहता से हम इस तरह से सारी मिर्चे जो है वो फिल कर लेंगे चारों तरफ अच्छे से इसके फैल जाए देखिए नीचे तक आजा है टेस्ट क्योंकि अगर नीचे छोड़तेंगे ना तो फिर उतनी मिर्च फिकी लगेगी तो यह नीचे तक देखिए कुछ इस तरह से हम भर कर सारी मिर्ची तयार कर लेंगे देख रहे हैं मसाला इस तरह से आ रहा है यह देखिए दस मिर्च हमने इस तरह से भर के तयार कर ली है देखिए ना ना मसाला जादा बहार निकल रहा है और ना बहुत जादा भरा है जब आप मसाला भर लेना तो फिर आप इसको थोड़ा से से पैक कर देए ठीक है यह एक से डेट टेबल स्पून सरसों का तेल मैं फिर इसको हलका गर्म होने रख दिया है पकाने के बाद ठंडा करना ज़रूरी है ठीक है उसके बाद फिर हम ऐसे एक-एक मिर्चिस में चार तरफ से रख के पका लेंगे अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज लाइक कीज़े सब्सक्राइब कीज़े शेर कीज़े विद यूर फैमिली और फ्रेंड्स बैल आइकन जरूर प्रेस कीज़े ताकि मेरी लेटेस्ट अब्डेश्ट आप तक पहुं सके तो पहले हम थोड़ा सा इतनी पकाएंगे जितनी इसमें आ रही है उलट पर लटके इनको हम सेख जाएंगे यह देखे हमने उलट पर लटके ने इसको सेख लिया है यह थोड़ी सॉफ्ट हो गई है बस इससे ज़्यादा भी हमें सॉफ्ट नहीं करना है और जो हमारा बचावा मसाला है न वो भी हम इसम डाल देगे यह सारी ना कोट हो जाएंगे फिर तो बचावा मसाला डाल दीजे और अच्छे से चला दीजे लग रही है ना बढ़िया तो यह बाहर से भी न अच्छे से कोट हो जाएंगे तो इसमें मिर्ची का टेस्ट अलग ही आएगा जब आप यह देखेंगे ना ऐसे कोट होने के बाद बारिक की मसाले हैं सॉंफ की खुश्बू है बहुत ही अच्छे से यह बन करते आ रहेगी तो एक मिनुट के लिए मैं इसको ठकके पकाती हूँ फिर आप से मिलते हैं तो आई जेक कर लेते हैं यह देखे बहुत अच्छी मिर्च अ Taylor तयार है कोट हो गई है उपर से अच्छे से और यह देखे तो अब हम मिनकी करते हैं प्लेटिंग और यह देखिए हमारी यमी सी मसाला में जीवन कर तयार है जरूर ट्राइ किजिएगा थेंक यू सो मच पो वाचिंग माई वीडियोज